देखेंगे koo app kaise use kare, कैसे चलाएं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो। डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में आना है, उसके बाद आपको टाइप करना है कू, तो आपको के डबल ओ टाइप करना है, उसके बाद सर्च करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको सबसे पहला ऑप्शन कू का आ गया है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है Koo connect with Indians in Indian languages, उसके नीचे लिखा हुआ है कू इंडिया। आपको इस ऐप का लोगो दिखा दे रहा हूँ, ये है इस ऐप का लोगो। आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है। जैसे ही ऐप ओपन करेंगे तो आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद ये आपसे डायरेक्टली आपका फ़ोन नंबर पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको जिस भी फ़ोन नंबर से यहाँ पे लॉगिन करना आप उससे कर सकते हैं। अगर अभी आपको फ़ोन नंबर से लॉगिन नहीं करना है तो आप स्क्रीन पे कहीं पे भी टच कर दीजिए, तो ये आपका जो ऑप्शन है ये चला जाएगा। अगर अभी आपको फ़ोन नंबर से लॉगिन नहीं करना है तो नीचे आपको दिखाई दे रहा है साइन इन विथ ईमेल, तो यहाँ पे आप या तो फ़ोन नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं या तो आप इसको ईमेल से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको ईमेल से लॉगिन करने जा रहा हूँ। साइन इन विथ ईमेल पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको अब यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी जो है वो एंटर करनी है। उसके बाद आपको उसके नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक करना है। जैसे ही अपनी ईमेल आईडी एंटर करेंगे तो आपके ईमेल पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी को आपको एंटर करना है। तो आप जैसे ही एंटर करेंगे तो इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको बोल रहा है ऐड प्रोफाइल पिक्चर। तो अभी अगर आपको प्रोफाइल पिक्चर ऐड नहीं करनी है तो आप नीचे स्किप एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं। आप जैसे ही प्रोफाइल वाला पार्ट स्किप करेंगे या आप अगर प्रोफाइल पिक्चर लगाते भी हैं तो उसके बाद आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। तो ये है इस ऐप का होम पेज। तो यहाँ पे आपको ये जो प्लेटफॉर्म है, जो koo app है, ये ऑलमोस्ट सिमिलर है ट्विटर के जैसी ही ये ऐप है। तो यहाँ पे जहाँ पे आप वहाँ पे ट्विटर बोलते हैं या ट्वीट्स बोलते हैं तो यहाँ पे आप उसको कू बोलेंगे। मतलब कि कू, जैसे कि यहाँ पे नीचे आपको प्लस कू जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपनी पोस्ट जो है वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको होम पेज में बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ पे सबसे नीचे आपको फाइव ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से सेकंड ऑप्शन आपको हैशटैग है, फिर सर्च है, फिर मैसेजेस है, फिर नोटिफिकेशन है। तो सबसे पहले हम वो ऑप्शन देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको जो नीचे सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है वो है हैशटैग का, आप उस पर क्लिक करिए। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी ट्रेंडिंग हैशटैग्स हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप उस हैशटैग से रिलेटेड अपनी कोई पोस्ट करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आप प्लस कू पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपनी पोस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आप देख रहे हैं हैशटैग की पूरी लिस्ट दिखाई दे रही है। आप इसको ऊपर स्क्रॉल भी कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे आप इसको स्क्रॉल करते जाएंगे तो जो भी रैंकिंग के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे आपको हैशटैग के जो ट्रेंड्स हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएंगे। उसके बाद आपको फिर नीचे सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि थर्ड ऑप्शन है, आप उस पर क्लिक करिए। तो आप देख रहे हैं आप जो भी पर्सन है जो यहाँ पे इस ऐप पे ऑलरेडी जिनका अकाउंट है आप उनको भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे हैशटैग भी सर्च कर सकते हैं, मतलब कि यहाँ पे आप पोस्ट को हैशटैग के अकॉर्डिंग भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे पोस्ट के अकॉर्डिंग भी, जो कि यहाँ पे कू हम इसको बोलते हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं थर्ड ऑप्शन कू का दिखाई दे रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप कू के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। ऊपर आपको सर्च करने के लिए वॉइस कमांड भी मिल जाता है। तो आप देख रहे हैं राइट हैंड कॉर्नर में सबसे ऊपर आपको स्पीकर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करके यहाँ पे अपनी वॉइस से भी बोल के यहाँ पे चीजें सर्च कर सकते हैं। तो आपको फोर्थ ऑप्शन मैसेजेस का दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे अगर आपने पहले से कन्वर्सेशन किया हुआ है तो फॉलोइंग में भी दिखाई दे जाएगा आपको, अदर्स में भी दिखाई दे जाएगा। नीचे आपको सर्कल के अंदर प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है मैसेज के ऊपर, आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर आपको किसी को मैसेज करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे सिंपली आपको जो भी फ्रेंड्स हैं या जो भी फैमिली मेंबर हैं उनका यहाँ पे आपको नाम टाइप करना है और उसके बाद यहाँ पे जाके आप मैसेजेस कर सकते हैं। बाद सबसे लास्ट ऑप्शन आपको नोटिफिकेशन का दिखाई देता है, तो आप इस पर जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे अगर आपके लिए कोई नोटिफिकेशन है तो वो यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा। अब हम देख लेते हैं इसका सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन है वो है कू। तो यहाँ पे आप प्लस कू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको अपनी पोस्ट करने के लिए ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आपको अगर पोस्ट करना है तो यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन अपना लिख लीजिए। उसके नीचे फिर आपको हैशटैग दिखाई दे रहा है, तो अगर आपको यहाँ पे हैशटैग ऐड करना है वो कर सकते हैं। एट the rate का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो अगर आपको किसी को टैग करना है तो वो भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे स्पीकर का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप स्पीकर से बोल के भी कर सकते हैं। फिर वीडियो का ऑप्शन है तो यहाँ पे आप वीडियो भी कर सकते हैं। नीचे आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको जी I F का ऑप्शन है, स्माइली का ऑप्शन है, कोई लिंक शेयर करना है, वीडियो शेयर करना है, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन है जो कि यहाँ पे आप पोस्ट में यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपनी पोस्ट पूरी कर लें तो आप देख रहे हैं ऊपर राइट हैंड कॉर्नर में आपको पोस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी आपने पोस्ट किया हुआ है वो यहाँ पे इस ऐप पे पोस्ट हो जाएगा। यहाँ पे अभी हम बाय डिफॉल्ट फीड वाले ऑप्शन पे हैं, तो यहाँ पे जो भी पोस्ट होंगे वो आपको यहाँ पे होम पेज पे दिखाई दे जाएंगे। यहाँ पे आपको पीपल आपको पीपल्स के भी ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं जिनको आप फॉलो कर सकते हैं, तो व्यू ऑल में जाके वो भी आप यहाँ पे सारे पर्सन्स जो हैं उनको एक साथ देख के यहाँ पे आप जिनको भी फॉलो करना है वो कर सकते हैं। उसके बाद फीड के बाजू में आपको पीपल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे अगर आपको लोगों को उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग सर्च करना है, जैसे कि न्यूज़ से रिलेटेड अगर कोई लोग हैं उनको सर्च करना है, एंटरटेनमेंट से रिलेटेड लोग हैं उनको सर्च करना है, पॉलिटिशियन हो गए, पोएट एंड ऑथर हो गए, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हो गए, तो यहाँ पे आपको वो सारे फिल्टर्स नीचे दिखाई दे रहे हैं डिस्कवर रेलेवेंट पीपल वाले ऑप्शन में। तो यहाँ पे आप सिंपली उस पर क्लिक करके यहाँ पे नीचे जो लिस्ट आ रही है आप यहाँ पे फिल्टर लगा के उनको यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। इस साइड में आपको फॉलो करने का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो अगर यहाँ पे आपको सिंपली फिल्टर लगाने के बाद किसी को फॉलो करना है तो यहाँ पे आप वहाँ पे डायरेक्टली जाके फॉलो भी कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में सबसे ऊपर आपको कॉर्नर में प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी प्रोफाइल से रिलेटेड जितनी भी सेटिंग्स हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएंगी। तो यहाँ पे आपको एक एडिट प्रोफाइल का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो वहाँ पे आप जाके अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं। नीचे आपको फॉलोअर्स के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, फॉलो के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जो आपने कितने लोगों को फॉलो किया है और आपको कितने लोगों ने फॉलो किया है वो सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएंगे। क्रिएट फर्स्ट कू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको अगर अपनी पहली पोस्ट यहाँ पे क्रिएट करनी है तो उसका ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हैं लाइक का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे आपका कोई भी जो पोस्ट है, जो कू है, अगर वो ट्रेंड कर रहा है तो वो दिखाई दे जाएगा, उस पर जो कमेंट्स हैं वो दिखाई दे जाएंगे और यहाँ पे जो भी मेंशंस हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएंगे। इसके बाद सबसे राइट हैंड कॉर्नर में ऊपर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। आप जैसी सेटिंग वाले ऑप्शन में आते हैं तो आपकी प्रोफाइल से रिलेटेड जितनी भी सेटिंग्स हैं वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहला ऑप्शन आपको एडिट प्रोफाइल का दिखाई दे रहा है, अगर आपको लैंग्वेज चेंज करना है तो सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है, अपनी प्रोफाइल शेयर करना है तो वो ऑप्शन दिखाई दे रहा है।
अगर आपको यहाँ पे ऐड अकाउंट करना है, मैनेज अकाउंट करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। लॉग आउट करना है तो वो भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, मतलब कि अगर आपको अपनी प्रोफाइल को डिलीट करना है तो वो भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। उसके नीचे ऐप से रिलेटेड बहुत सारे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। हेल्प है, पॉलिसी है, अबाउट अस है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि इस ऐप से रिलेटेड है, जो कि यहाँ पे आपको सेटिंग्स में दिखाई दे जाएंगी। आपको राइट हैंड कॉर्नर में ऊपर ट्रेंडिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आप देख रहे हैं जितने भी ट्वेंटी फोर आवर में जो भी पोस्ट हैं जो ट्रेंड कर रहे हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। उनसे रिलेटेड अगर लोगों को आपको फॉलो करना है तो आप फॉलो कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आपको पोस्ट करना है तो यहाँ पे आप प्लस क्रिएट koo का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे जाके आप वो भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था koo app. कैसा लगा आपको वीडियो, आप हमें कमेंट करिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you friend.